Assalam walekum friends, welcome back to my channel HP home kitchen. मैं हूँ हुदा और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ परफेक्ट phirni की रेसिपी, जिसे खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। अगर आप इस तरीके से एक बार घर पे phirni ट्राई करेंगे तो यकीनन आप बार बार इसी तरीके से घर पे phirni बनाएंगे। सुपर टेस्टी, सुपर इजी और सुपर क्रीमी phirni आप घर पे किस तरह बनाएंगे, फुल मेजरमेंट के साथ आपसे ये रेसिपी शेयर करूँगी मैं। रेसिपी अगर आपको मेरी आज की पसंद आए तो इसे लाइक करके अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर kijiega. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आज की हमारी phirni की रेसिपी। इसके लिए यहाँ पर एक बाउल में सबसे पहले हमने दो बड़े चम्मच चावल के ले लेना है। यहाँ पर मैंने बासमती राइस लिया है, आप कोई भी चावल ले सकते हैं। थोड़े से पानी में हम इसे हल्के हाथों से अच्छे से धो लेंगे एक ही बार, बस एक बार इसे धोकर हम इसे साफ़ पानी में भिगो के रख देंगे आधे घंटे के लिए कम से कम। यहाँ मैं केसर phirni बना रही हूँ तो इस बाउल में मैंने बीस से पच्चीस केसर के धागे ले लिए हैं। उसमें एक कप दूध ऐड करके हमने इसे भिगो के रख देना है ताकि इसका कलर अच्छी तरह से छूट जाए। अगर आप केसर phirni नहीं बनाना चाहते, सादी phirni बनाना चाहते हैं तो इस पार्ट को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर चावलों को भीगते हुए आधा घंटा हो गया है। आधे घंटे बाद हम चावलों को मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसी पानी के साथ हम इसे पीस लेंगे और इसे हमें एकदम फाइन नहीं पीसना, बस कोर्सली दरदरा सा पीस के रेडी करना है। देखिए इस तरीके का, इस तरीके का हमने चावलों को पीस के रेडी कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने एक मोटे तले का बर्तन ले लिया है। कढ़ाई, जो भी बर्तन हो आपके पास मोटे तले का, वो आप ले लीजिए। यहाँ पर मैंने इसमें एक लीटर दूध ऐड कर दिया है। दूध जब हमारा अच्छी तरह से गर्म हो जाए, इसमें एक उबाल आ जाए, तब हम इसमें हमारे पिसे हुए चावल ऐड कर देंगे। यहाँ पर मैंने मिक्सी जार को खंगाल कर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और चलाते रहेंगे। कम से कम दस मिनट के लिए हम इसे अच्छी तरह से पकाएंगे ताकि ये थोड़ा सा थिक हो जाए। बीच-बीच में हम इसे थोड़ा चलाते रहेंगे इस तरह से ताकि ये नीचे से लगे ना। तो यहाँ पर देखिए दस मिनट हो गए हैं इसे पकते हुए कंटिन्यूसली और दूध जो है वो थिक होना शुरू हो गया है। अब इस स्टेज पे हम इसमें तीन बड़े चम्मच चीनी के ऐड कर देंगे। साथ ही में यहाँ पर मैंने दूध पे की मलाई ली है, फ्रेश क्रीम दो बड़े चम्मच।
नेक्स्ट यहाँ पर मैं इसमें जो हमने केसर में दूध भिगो के रखा था, वो ऐड कर दूँगी। साथ ही में वन टीस्पून हम इसमें इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। इसे भी हम 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से पकने देंगे ताकि ये अच्छे से थिक हो जाए। बीच बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से लगे ना। फ्रेंड्स, आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ नीचे दिए हुए लाइक के बटन को क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर इसे पकते हुए कम से कम पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से पक गया है, देख सकते हैं आप। अब हमने गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर देना है और इसे हम रूम टेम्परेचर पे आने देंगे। तो यहाँ पर हमारी phirni जो है वो रूम टेम्परेचर पे आ गई है और आप देख सकते हैं कितनी थिक हो गई है ये। अब इसे हम सेट करने रखेंगे इस तरह के मिट्टी के बर्तन में। अगर आपके पास ये बर्तन नहीं है तो आप अपने कांच के रेगुलर बर्तन में भी इसे सेट करने रख सकते हैं। आप ईद में भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। तो इस रेसिपी को आपने मेरी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट में। यहाँ ऊपर से हम थोड़े से पिस्ते और केसर के धागों से इसे गार्निश करेंगे और इसे हम फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। ठंडी ठंडी इस phirni को हम सर्व करेंगे। इस तरह के अगर आप अपने घर में phirni ट्राई करेंगे तो आपके घर वाले आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। इतनी क्रीमी बन के आपकी phirni रेडी होगी। बहुत ही यम्मी लगती है इस तरह की phirni। तो इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.